दोस्तों क्या आप भी बहाना बनाते हैं तो दोस्तों बहाना बनाओगे तो बड़ा खत्रा उठाओगे अभी जरूरत नहीं है जब होगी तो वो करा लेंगे वो तब ही मिलता है जब जरूरत ना हो क्योंकि जरूरत पढ़ने पर वो नहीं मिलता है इसलिए समय रहते वो पह नहीं चाहते हैं आपके पास कौन सा और कितना वो है इस चीज को निर्भर करता है आपकी सोच पर दोस्तों यहां वो का मतलब है बीमा मैं क्यों कहता हूं आपको एक टर्म प्लान एक लाइफ इंस्वरेंस एक हेल्थ इंस्वरेंस जरूर कराना चाहिए अगर आप अपने घर के एक लौते कमाने वाले हैं अगर आप अपने परिवार के एक लौते कमाने वाले हैं तो आपको एक बीमा जरूर कराना चाहिए अगर आपकी कंपनी आपको बीमा नहीं देती है तो आप एक हेल्थ इंस्वरेंस जरूर कराएं आप एक टर्म इंस्वरेंस जरूर कराएं इन सभी चीजों को कराते ही आप खुद को ही नहीं बलकि अपने परिवार को भी सुरक्षित अस्थान दे सकते हैं। तो दोस्तों किस तरीके से आप टाम इंसोरेंस प्लान और हेल्थ इंसोरेंस प्लान और भविस में एक अछी इन्वेस्टमेंट कर पाएं इस चीज को जानने के लिए मेरी इस चनल को सब्सक्राइब कर लेजी, अपने इस चनल पर बहुत तरीका के Financial management को लेके, किस तरीके से आपको fund बनाना, किस तरीके से आपको पैसे बचाने है, कैसे आपको पैसे कमाने है, इस चीज को लेके अपने इस चनल पर मैं समय समय पर लेकर अबडेट आता रहता हूं, व्यक्ष करते हैं कि इस चनल को आप ज़रूर सबस्क्काइब करे और अपन फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट इंसान बनाएं धनेवाद दोस्तों